नमस्कार, आप देख रहे हैं टर्निंग पॉइंट और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के चहेते नेताओं का नाम घोटाले में तो आ ही चुका है और अब तो खुद केजरीवाल के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटकी हुई है। ऐसे में केजरीवाल को लेकर एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसने सभी को हैरान कर दिया है और जब आप भी इसके बारे में सुनेंगे तो आपके पैरों के नीचे से भी जमीन खिसक जाएगी। केजरीवाल खुद को कट्टर ईमानदार बोलते हैं, लेकिन जब केजरीवाल का नाम आता है तो ज्यादातर लोगों के दिमाग में यही आता है कि अब उन्होंने क्या नया कर दिया। तो इस बार केजरीवाल के कारनामे ने सबको चौंकाने के साथ ही उन पर कई तरह के सवाल भी खड़े कर दिए हैं। क्या कुछ है पूरा मामला और केजरीवाल ने क्या धोखेबाजी की है, सब कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं।
केजरीवाल के झूठ की खुल गई पोल। मजदूरों को लेकर केजरीवाल ने क्यों बोला झूठ? कट्टर ईमानदार निकले बड़े धोखेबाज। असली मजदूरों की जगह पर नकली से मिले।
दिल्ली के मुख्यमंत्री और सत्ताधारी पार्टी Aam Aadmi Party ने इस महीने की शुरुआत में इस बात का दावा किया था कि अरविंद केजरीवाल ने सिलक्यारा सुरंग हादसे में फंसे इकतालीस मजदूरों को निकालने वाले rat miners से मुलाकात की है, लेकिन अब इस दावे की सारी की सारी हकीकत सबके सामने खुलकर आ गई है और साथ ही उस दावे की सच्चाई से भी पर्दा हट गया है कि आखिर वो दावा झूठा है या फिर सही। दरअसल अब इस दावे पर कई तरह के गंभीर सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि सुरंग हादसे में फंसे लोगों के लिए जिन बारह rat miners ने मेहनत की थी, उन्होंने कहा है कि अरविंद केजरीवाल ने उनमें से एक से भी मुलाकात नहीं की है। जी हाँ, ये सुनकर आपको भी शौक लगा होगा, लेकिन ये हकीकत है और केजरीवाल के दावों की सच्चाई है। अरविंद केजरीवाल लगातार इस बात का दावा कर रहे थे कि वो सुरंग में काम करके मजदूरों को बाहर निकालने वाले rat miners से मिले थे, लेकिन अब उसकी हकीकत दुनिया के सामने आ गई है। दरअसल मजदूरों की तरफ से अब दावा किया जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल का दावा फर्जी है। rat miners वकील हसन ने तो अरविंद केजरीवाल के सभी दावों, चाहे वो राजनीतिक हो या सरकारी काम के, सभी पर संदेह की उंगली उठा दी और कहा कि अब उन्हें अरविंद केजरीवाल के किसी काम पर भरोसा नहीं है। एक मीडिया चैनल से बातचीत में वकील हसन ने कहा कि
हम में से किसी भी व्यक्ति से अरविंद केजरीवाल ने मुलाकात नहीं की है।
खजूरी खास इलाके में रहने वाले वकील हसन ने अरविंद केजरीवाल से बेहतर हमारे स्थानीय सांसद मनोज तिवारी जी ने दूसरे ही दिन हम सबसे मुलाकात की थी और हमारा हौसला बढ़ाया, ऐसा कहा।
वकील हसन ने कहा कि सबसे पहले मैंने सोशल मीडिया पर अरविंद केजरीवाल के rat miners से मिलने की खबर देखी। हमें लगा कि ये कोई फेक न्यूज होगी, फिर ये खबर हर तरफ फैलने लगी जो कि पूरी तरह से गलत थी। हमसे ना तो दिल्ली जल बोर्ड और ना ही अरविंद केजरीवाल के किसी भी व्यक्ति ने मुलाकात की है। मैं इस बात से आहत हूं। वकील हसन ने जब ये कहा कि उन्होंने उत्तराखंड सरकार की तरफ से घोषित किए गए पचास हजार की राशि को क्यों ठुकराया, उन्होंने कहा कि अंदर फंसे लोगों को एक एक लाख रुपए दिए गए, हमें पचास हजार रुपए ही क्यों? इस मामले में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हमसे कहा कि वो जल्द ही कोई अच्छा समाधान निकालेंगे। आपको यहाँ पर यह जानना जरूरी है कि एक दिसंबर को दिल्ली के मंत्री आतिशी ने कहा था कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उत्तराखंड के Silkyara Tunnel मामले में इकतालीस मजदूरों की जान बचाने वाले rat miners से मुलाकात की है। उन्होंने बताया था कि इस दौरान सीएम केजरीवाल ने रैट होल माइनर्स की टीम को सम्मानित भी किया। उन्होंने दिल्ली और देश के लोगों की तरफ से पूरी टीम को धन्यवाद कहा। रैट होल माइनर्स की टीम ने इस मौके पर सुरंग हादसे में फंसे मजदूरों को किस तरह निकाला, इसका पूरा वाकया भी सुनाया। हालांकि अब इस दावे को ओरिजिनल rat miners ने खारिज कर दिया है। वैसे केजरीवाल का झूठ पहला नहीं है, इससे पहले भी केजरीवाल न जाने कितने झूठ बोल चुके हैं, जिनमें से कुछ हम आपको बताते हैं। दरअसल दिल्ली में यमुना नदी को लेकर हमेशा ही केजरीवाल बुरी तरह से फंस जाते हैं और उनके बदलते बयानों की वजह से उनकी जमकर फजीहत होती है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दो हज़ार पंद्रह से यमुना नदी की सफाई को लेकर झूठा वादा करते आ रहे हैं। हर साल उन्होंने दिल्ली वासियों को वादों का झुंझुना ही थमाया। हर बार उन्होंने अगले साल यमुना की सफाई करने का वादा कर लोगों को बरगलाया। इस बार के लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा के अवसर पर भी दिल्ली में यमुना नदी के घाटों पर प्रदूषण की भरमार रही। प्रदूषण की वजह से यमुना का पानी झाग हो गया, लेकिन अपनी नाकामी छिपाने के लिए पिछली बार की तरह इस बार भी केजरीवाल सरकार ने छठ पूजा से पूर्व यमुना में केमिकल का छिड़काव करवा दिया। यह केमिकल न केवल जलीय जीव जंतु के लिए विषैला है, बल्कि छठ के व्रती लोगों के लिए काफी नुकसानदायक भी है। इससे स्किन की बीमारी भी हो सकती है। लेकिन दिल्ली के मालिक को यमुना के सुध नहीं है, वे अपना शीश महल बनवाने में मग्न है। ये हाल तब है जबकि केजरीवाल सरकार ने यमुना की सफाई के नाम पर छह हजार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए खर्च कर दिए। लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा से पहले केजरीवाल सरकार ने अपनी नाकामी छुपाने के लिए यमुना में जहरीली झाग को दबाने के लिए केमिकल का छिड़काव करवा दिया। इस केमिकल से क्या यमुना का पानी दूषित नहीं होगा? जीव जंतुओं और श्रद्धालुओं को नुकसान नहीं पहुंचाएगा? केजरीवाल सरकार को पूरे साल याद नहीं रहता है। जब छठ पूजा आती है तो अपनी नाकामी छुपाने के लिए केमिकल का छिड़काव करते हैं। अगर यह केमिकल हानिकारक नहीं है तो पूरे साल इसका छिड़काव क्यों नहीं किया जाता? केंद्र सरकार की तरफ से यमुना सफाई के लिए लाखों करोड़ रुपए दिए जाने के बाद भी यमुना की स्थिति आज भी बदहाल है, जबकि ये दिल्ली की लाइफलाइन कही जाती है।
अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की जनता से सबसे बड़ा झूठ बोला था कि पांच साल के अंदर अपने को ऐसा करना है कि दिल्ली के एक-एक व्यक्ति को यमुना के तट पर लाना है और एक-एक व्यक्ति को यमुना के लिए गौरवान्वित करवाना है कि हाँ, दिल्ली में जो यमुना बह रही है वो हमारी अपनी यमुना है और ये दिल्ली की लाइफलाइन है। इतना ही नहीं, मनीष सिसोदिया ने भी केजरीवाल के हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा था कि
यमुना को लेकर एक बड़ा कमिटमेंट हमारा ये है अध्यक्ष महोदय कि इसकी हम पूरी सफाई करेंगे, इसकी पूरी सौंदर्यीकरण की योजना बनाई है और इस सफाई को सौंदर्यीकरण की योजना के बाद इसमें समय लगेगा, लेकिन अगले कुछ साल में और पांच साल खत्म होने से पहले पहले ये हमारा कमिटमेंट है कि यमुना को पूरी तरह साफ करना है। ऐसा साफ कर देंगे यमुना को, इतना साफ कर देंगे कि लोग यहाँ पिकनिक मनाने आ सकें, बोटिंग करने आ सकें और लोग गर्व से करें ये हमारे राज्य की नदी है।
इतना ही नहीं, दिल्ली के शिक्षा मंत्री आतिशी मार्लेना यूपी से कह रही है कि वह फोम वाला गंदा पानी यमुना में ना छोड़े, जबकि यमुना दिल्ली होते हुए फिर यूपी में प्रवेश करती है और यह जिस बैराज की बात कर रही है उस बैराज से पानी दिल्ली में आता ही नहीं है। सोचिए, यह दिल्ली के शिक्षा मंत्री है जो कह रही है कि उल्टी यमुना यूपी से दिल्ली की तरफ बहती है, लेकिन सच ये है कि यमुना यमुनोत्री से पानीपत तक बहती है, फिर दिल्ली से आगरा और अंत में प्रयागराज तक जाती है। यमुना की सफाई को लेकर 2015 से तारीख पर तारीख देते आ रहे केजरीवाल ने अब नई तारीख भी दे दी है। अब उन्होंने यमुना की सफाई की नई तारीख 2025 मुकर्रर कर दी है। शराब घोटाले से लेकर तमाम वित्तीय अनियमितताओं में फंस चुके केजरीवाल सरकार ने यमुना के नाम पर भी बड़े घोटाले को अंजाम दिया। पिछले पांच साल में दिल्ली सरकार ने यमुना के नाम पर 6,800 करोड़ रुपए का बंदरबाट किया, फिर भी यमुना पहले से ज्यादा मैली है। प्रदूषण और गंदगी के चलते यमुना का पानी कई जगहों पर जहरीला हो चुका है, लेकिन केजरीवाल विज्ञापनों में मस्त थे, प्रधानमंत्री को अनपढ़ कहने में व्यस्त थे। इससे पता चलता है कि दिल्ली के विकास को लेकर उनकी नीयत ही साफ नहीं है। जनता की गाढ़ी कमाई का हजारों करोड़ रुपया विज्ञापन में और घोटाले में लगाने वाले केजरीवाल को अब जनता पहचान चुकी है और अगले चुनाव में उनको माफ नहीं करने वाली। इतना झूठ बोलने के बाद भी केजरीवाल ने rat miners को लेकर झूठ बोलकर अपनी इमेज चमकाने की कोशिश की, लेकिन केजरीवाल का झूठ अब पूरी तरह से बेनकाब हो चुका है। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।